आपके अपने YouTube channel study point RC पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे एवरेज का पार्ट फोर। इससे पहले हम पढ़ चुके हैं एवरेज के पार्ट थर्ड तक। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखे हैं, उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां पर जाकर ये वीडियो देख सकते हैं। और इससे पहले जितने भी टॉपिक हुए हैं उनका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप सभी वीडियो देख सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, लाइक और शेयर भी कर सकते हैं अगर आपको अच्छा लगे तो। तो आज का सेशन शुरू होने से पहले मैं आपको कहना चाहूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा अपने साथियों को वीडियो शेयर करें और वीडियो को लाइक करें, ताकि आपके सभी साथी भी इन अच्छे अच्छे क्वेश्चनों का आनंद उठा सके और जल्दी ही सफलता पा सके। तो आज के सेशन का हमारा पहला क्वेश्चन है, बारह खिलाड़ियों की औसत आयु पच्चीस वर्ष है। यदि कप्तान की उम्र को भी शामिल कर लिया जाए तो औसत एक वर्ष बढ़ जाती है, कप्तान की आयु ज्ञात की करें। तो हमारे पास ये ऑप्शन दिए गए हैं, हमें कप्तान की आयु ज्ञात करनी है। अगर आपने हमारे इससे पहले वाले तीनों पार्ट देखे हैं तो आप इस क्वेश्चन को केवल और केवल दस सेकंड के अंदर हल कर देंगे। अगर आपने वो पार्ट नहीं देखे हैं तो भी आपको शायद ये समझ में आ जाए, शायद क्या सौ परसेंट आपके समझ में आ भी जाएगा। तो आप इस क्वेश्चन को जिनको आता है वो जल्दी से जल्दी आंसर दें, और अगर जिनको नहीं आता वो सामने ध्यान दें। तो यहाँ पर बोला है कि बारह खिलाड़ियों की औसत पच्चीस वर्ष है, यानी कि कोई बारह है उनकी औसत पच्चीस है। तो आप ऐसे भी कर सकते हो टोटल आयु निकाल के, लेकिन उसके अंदर ज़्यादा टाइम लगेगा। बारह को पच्चीस से गुणा कर कर तीन सौ आ जाएंगे, फिर उसके अंदर एक शामिल हो जाता है तो उसको तेरह को आपके एक वर्ष बढ़ जाती है तो छब्बीस से गुणा करोगे तेरह वैसे भी आ जाएगा। लेकिन ऐसे भी जिस टाइप का हमने पार्ट ए के अंदर देखा था, केवल दस सेकंड के अंदर हल किया था, उसी टाइप से हमको करना है। बारह की पच्चीस है, जो तेरहवां है उसकी भी हम क्या मान लेते हैं, पच्चीस मान मान लेते हैं। टोटल कैंडिडेट कितने हो गए भी, तेरह हो गए। बारह की पच्चीस आ रही है, बारह तक तो आ रही है पच्चीस हमारी, बारह तक आ रही है हमारी पच्चीस, और तेरहवां भी हम हमको नहीं पता, जो कप्तान आया है उसकी भी हम क्या मान लेते हैं पच्चीस। उसके आते ही क्या हो जाता है, औसत एक वर्ष बढ़ जाता है। एक वर्ष बढ़ जाता है तो सभी तेरह के अंदर एक एक बढ़ेगा, तो तेरह किलो और बढ़ गया, यानी कि तेरह किलो यानी कि तेरह वर्ष बढ़ गया। सभी के अंदर एक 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 वर्ष बढ़ गया, तो पच्चीस है तो पच्चीस के अंदर तेरह और ऐड कर देंगे, कितना आ जाएगा थर्टी एट। अगर के जी है तो के जी कर देंगे, वर्ष है तो वर्ष। यहाँ पर थर्टी एट यानी कि हमारा ऑप्शन नंबर है तीन नंबर हमारा ऑप्शन राइट होगा, अड़तीस इसका राइट आंसर है। समझ में आ गया होगा कैसे, पच्चीस तो है ही सभी के अंदर एक एक बढ़ रही है, तो तेरह के अंदर कितने बढ़ेगी, तेरह वर्ष बढ़ेगी, तो टोटल हो जाएगा अड़तीस वर्ष। आ गया, दस सेकंड नहीं लगे। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सात अंकों का औसत थर्टी सेवन है, पहले दो अंकों का औसत पैंतीस है तथा अगले चार अंकों का औसत चालीस है, तो सातवीं संख्या ज्ञात कीजिए। तो हमें दिया गया है सात संख्याओं का औसत, सात का कितना है, सैंतीस है, तो इसको हम टोटल निकालेंगे तो कैसे आएगा, हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा दो सौ उनसठ। आगे बात समझ में। अगली दो संख्याओं का औसत पैंतीस है, दो का कितना है, पहली दो का है पैंतीस, कितना आ गया सत्तर, तथा अगले चार का औसत चालीस है, अगले चार का औसत चालीस है, चार का चालीस है, तो कितना आ गया अभी एक सौ साठ। इनको, इन दोनों को जोड़ लें क्यों, क्योंकि ये एक से छः तक संख्या है और साथ में अपने आप आ जाएगी, टोटल में से घटा देंगे तो एक सौ साठ और सत्तर कितने हो जाएंगे दो सौ तीस। दो सौ तीस में से दो सौ उनसठ घटाएंगे, साथ में संख्या क्या आ गई हमारे ट्वेंटी नाइन। समझ में आ गया होगा, यानी कि सभी सातों का कितना है सैंतीस सैंतीस है सभी, तो टोटल आना चाहिए दो सौ उनसठ। पहले दो का पैंतीस है तो पैंतीस पैंतीस होगी, तो पहले दो का सत्तर आ गया, बाकी का ए, बाकी आगे के चार है उनका है हो गया टोटल एक सौ साठ, तो छः तक आ गया हमारा टोटल दो सौ तीस। लास्ट वाले कितने बची भी उनतीस ही बची, क्योंकि सात का दो सौ उनसठ है। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर तीन, पिता माता तथा बेटे की औसत आयु बयालीस वर्ष है तथा उसी समय उनके बेटे की शादी हो जाती है। यानी कि पिता और माता के बेटे की औसत आयु बयालीस वर्ष है, तीनों की एवरेज बयालीस है तथा उसी समय उनके बेटे की शादी हो जाती है। एक वर्ष बाद परिवार में एक बच्चा भी है और शादी के छः वर्ष बाद परिवार की औसत आयु थर्टी सिक्स वर्ष है, तो बताइए शादी के समय बहू की उम्र क्या थी। यानी कि जो लड़का है उसके बहू की उम्र हमें बतानी है। तो यहाँ पर जो बोला है हम लिखते रहेंगे और आंसर करते रहेंगे। यहाँ पर पिता यानी कि father plus mother plus son, इनकी औसत है बयालीस, तो बयालीस को तीन से गुणा कर देते हैं तो आ जाएगा एक सौ छब्बीस। आगे बात समझ, टोटल आयु आ गई उनकी। अब बोल रहे हैं छः वर्ष बाद में सभी की छः छः वर्ष बढ़ेगी, छः वर्ष बाद में कितनी हो जाएगी अठारह और जोड़ देंगे कितनी हो जाएगी एक सौ चौवालीस। छः वर्ष बाद में अगर यहाँ इनकी होगी एक सौ चौवालीस, छः वर्ष बाद में अब क्या है कि उनकी औसत आयु छत्तीस वर्ष है, छत्तीस वर्ष है, लेकिन अब कितने सदस्य ऐड हो गए, दो और ऐड हो गए, पहले तीन थे अब दो ऐड और हो गए। कौन कौन, एक तो बच्चा और एक उनकी वाइफ। तो यहाँ पर हम देखेंगे छत्तीस है और टोटल मेंबर कितने हो गए? पाँच। छत्तीस को पाँच से गुणा किया, कितना आ जाएगा अभी? एक सौ अस्सी। कितना आ गया? एक सौ अस्सी। आगे बात समझ में। तो अब ये पांच मेंबर है, यहाँ पर यहाँ पर तीन के एक सौ चौवालीस है, ये इसमें से घटाएंगे एक सौ अस्सी में से एक सौ चौवालीस, एक सौ अस्सी में से एक सौ चौवालीस घटाएंगे तो बच गई हमारी छत्तीस। छत्तीस क्या आ गई? एक तो वाइफ प्लस चाइल्ड, दोनों की उम्र आ गई छत्तीस। आगे बात समझ में, दोनों का जोड़ छत्तीस है। क्यों है? क्योंकि तीनों का एक सौ चौवालीस है, जो बाद में एक्स्ट्रा मेंबर आए उनका एक सौ अस्सी हो जाता है, तो एक सौ चौवालीस से छत्तीस ज़्यादा हो रहा है, तो उनका दोनों का जोड़ आ गया है छत्तीस। तो यहाँ पर हमें चाइल्ड की उम्र बतानी कितनी है, यहाँ पर बतानी है बहू की उम्र बतानी है। बहू की उम्र कैसे ज्ञात करेंगे? पहले हमें चाइल्ड के पता होना चाहिए। चाइल्ड की उम्र, चाइल्ड एक वर्ष बाद होता है, एक वर्ष बाद होता है और छः वर्ष बाद की उम्र का जोड़ है, तो चाइल्ड कितने साल का हो गया? पाँच साल का, यानी कि एक साल तो बाद होता है, वो तो कट जाएगी उसकी, तो पाँच साल का चाइल्ड हो गया। यहाँ पर कितने हैं? छत्तीस। तो डब्लू का यानी कि वोमेन का यानी कि बहू का जो उम्र है वो कितने आ जाएगी? डब्लू बराबर छत्तीस में से पाँच का कितने आ गई? इकतीस। कितने आ गई? इकतीस। लेकिन इकतीस आ गई। अब पूछ रहा है, ये तो वर्तमान में आई है इकतीस, क्या पूछ रहा है? शादी के समय उम्र क्या थी? शादी के समय, शादी कितने साल पहले हुई थी? छः साल पहले हुई थी। इकतीस में से क्या कम कर देंगे? छः कम कर देंगे। टोटल आयु कितनी आ जाएगी हमारी? पच्चीस साल। आशा करता हूँ आपके समझ में आ गया होगा। राइट आंसर होगा इसका पच्चीस साल। एक बार अगर आपके समझ में नहीं आया तो वीडियो पॉज करें और दोबारा से वीडियो देख लेना। फिर भी डाउट आता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, तो आपके क्वेश्चन का एक बार और रिपीट कर देंगे। और आपके जो भी क्वेश्चन में डाउट है वो हमें ज़्यादा से ज़्यादा भेजें, क्योंकि हम संडे को ज़्यादा से ज़्यादा डाउट सेशन के अंदर आपको ज़्यादा से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवा सकें। जितने भी आपके डाउट हैं, जितने भी हमारे टॉपिक हुए हैं, उनके सभी के डाउट आप हमें ज़्यादा से ज़्यादा भेजें, ताकि हमें उनका एक बड़ा सा लाइव सेशन मैराथन क्लास बना सकें। डाउट सेशन की अलग से, उनके लिए अलग से मेहनत कर कर हम संडे को थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम निकाल कर उनकी सभी से अच्छे से स्लाइड बनाकर आपको अच्छे से समझा सकें। तो साथ साथ में वीडियो शेयर भी करते रहें और साथ साथ में अपने डाउट भी पूछते रहें, आपको सभी क्वेश्चनों का आंसर मिलेगा। तो क्वेश्चन नंबर चार है हमारा, सात तकनीकी विशेषज्ञों का औसत वेतन बारह सौ रुपये है तथा गैर तकनीकी विशेषज्ञों का औसत वेतन छः सौ रुपये है तथा सभी कर्मचारियों का औसत वेतन आठ सौ रुपये है, तो कंपनी में कुल कर्मचारियों की संख्या बताइए। यहाँ पर ऐसे इस टाइप के क्वेश्चन आ जाए तो दो अलग अलग कैटेगरी देकर उसका औसत वजन दे दे, अलग अलग कैटेगरी देकर उसका औसत वजन देते, तो ये ऐसे क्वेश्चनों को हम कैसे हल करेंगे? ऐसे क्वेश्चनों को हम हल करेंगे एलिगेशन मेथड यानी कि मिश्रण विधि से। तो जो पहले दिया गया है उनको हम पहले लिख लेते हैं। क्या लिख लेते हैं? बारह सौ।
उसके बाद में जो बाद में दिया गया वो बाद में लिख लेते हैं, और जो कॉमन एवरेज है वो भी हम क्या लिख लेते हैं बीच में। इसमें से ये घटाते हैं कितना बच जाएगा हमारा चार सौ, इसमें से ये घटाते हैं कितना बच जाएगा हमारा दो सौ। अब इनके नीचे वाला का अनुपात निकालेंगे जब हमारी संख्या आएगी, इनका अनुपात आ गया एक अनुपात दो, एक अनुपात कितना आ गया दो। ये टॉपिक हम एलिगेशन मेथड में अलग से टॉपिक पढ़ेंगे तो आपको बिल्कुल डिटेल से समझ में आ जाएगा। तो एक और दो आ गया, यहाँ पर एक का मान कितना दिया गया है, एक का मान दिया गया है यहाँ पर सात, एक का मान सात है तो दो का मान कितना होगा चौदह, दो का चौदह होगा। ये चौदह हो गए गैर तकनीकी और तकनीकी कितने हो गए सात। यहाँ पर क्या पूछा है कर्मचारियों की कुल संख्या, तो चौदह और सात कितने हो गए इक्कीस। ऑप्शन नंबर हमारा एक राइट हो जाएगा। समझ में आ गया होगा। पहले यहाँ पर बारह सौ है, फिर छः सौ है, टोटल इसका कितना है औसत आठ सौ है। तो इनको हम एलिगेशन मेथड से हल करेंगे। यहाँ पर घटाया कितना आ गया चार सौ आ गया, यहाँ पर घटाया कितना आ गया दो सौ। अनुपात एक अनुपात दो, एक का मान दिया गया हमें सात तकनीकी, एक का मान सात तो दो का मान कितना आ जाएगा चौदह, तो चौदह और सात टोटल कितने हो गए इक्कीस। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। एक गेंदबाज का बॉलिंग औसत 12.4 रन प्रति विकेट है। अगले मैच में उसने 26 रन देकर पाँच विकेट हासिल किए तो उसका औसत 12 रन विकेट हो गया। तो बताइए इस मैच में पहले उसने कितने विकेट लिए थे? उस इस मैच से पहले उसने कितने, इस मैच से पहले आप उनको बताना है कितने विकेट लिए थे। अगर उसने 26 रन देकर पाँच विकेट लिए इससे पहले वाले मैच में, यानी कि स्टार्टिंग 12.4 रन प्रति विकेट, उसमें उसने कितने विकेट लिए थे ये हमें बताना है। तो इस टाइप का क्वेश्चन जो हमने पहले वाला क्वेश्चन किया था वैसे ही एलिगेशन मेथड से हल करना है हमें। कैसे करेंगे, यहाँ पर 12.4 लिखेंगे और यहाँ पर 26 रन देकर पाँच विकेट, तो इसको हम रन प्रति विकेट में बदल लेंगे क्योंकि दोनों का यहाँ पर एवरेज दिया गया है। तो, तो हम रन प्रति 26 में पाँच का डिवाइड करके करेंगे कितना आ जाएगा हमारा 5.2, और हमारा बीच में दिया गया बारह रन प्रति विकेट, इसका इसमें से घटाएंगे छः पॉइंट आठ, ये इसमें से घटाएंगे पॉइंट चार, इसका हम काटेंगे एक आ गया, इसका आ गया सत्रह, एक और सत्रह। इस मैच के अंदर उसने कितने विकेट लिए थे, पाँच लिए थे, और इस मैच के अंदर कितने विकेट लेगा, एक का मान पाँच है तो सत्रह का मान कितना होगा पिचासी। राइट आंसर क्या होगा ऑप्शन नंबर तीन, इसका राइट आंसर होगा हमारा पिचासी। मैं आशा करता हूँ कि आपके सभी क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। इसी के साथ हमारा एवरेज का टॉपिक होता है कंप्लीट। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको एवरेज के अंदर, साधारण ब्याज के अंदर, प्रतिशत के अंदर, अगर किसी भी टॉपिक के अंदर कोई भी डाउट आता है, आप मैं कमेंट बॉक्स Telegram group, WhatsApp group, personally message किसी भी माध्यम से हमें भेज सकते हैं। उनका सॉल्यूशन हम वीडियो सॉल्यूशन करवाएंगे, वो भी संडे को, क्योंकि संडे के अंदर हम स्लाइड बनाने के लिए हमें थोड़ा ज़्यादा टाइम मिल जाता है, तो इसलिए संडे को सभी जो आपके सॉल्यूशन होंगे, डाउट होंगे, उसका सभी का सॉल्यूशन आपको मिला, मिलेगा। तो एक बार फिर मैं कहना चाहता हूँ कि आपके साथियों को यह वीडियो का लिंक ज़रूर पहुँचाएँ ताकि वो भी अच्छे अच्छे क्वेश्चन हल कर सकें और जल्द से जल्द हल कर सकें। Thanks for watching. Channel को सब्सक्राइब करना न भूलें। Have a nice day.